हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे BMC में दो टॉपिक उठाएँगे, ब्रिक प्लस टाइल को हमने लिया है, जो draftsman civil में पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिसने भी अभी तक नहीं पढ़ा ड्राफ्टमैन के लिए वो भी इस सीरीज़ को देख सकता है, इजीली वो भी क्रैक कर सकता है। प्रॉपर वे से आपको देखनी होगी, एक एक एग्जाम्पल देखना होगा, तब आपका क्रैक हो जाएगा। अगर आपने तैयारी नहीं करी है तो इसको देख के जाइए, जो वीडियो मैं लाऊंगा इससे आप क्रैक कर सकते हो एग्जाम। ओके, मगर रिवीजन करते रहना। तो स्टार्ट करते हैं। Calculate the number of brick twenty cubic metre brick is twenty cubic metre brick में कितने हमारे पास नंबर ऑफ ब्रिक आएंगे, यानी कि एक मीटर क्यूब में कितने आते हैं, पाँच सौ ब्रिक आते हैं। ठीक है, नंबर ऑफ ब्रिक पाँच सौ होते हैं। अब ट्वेंटी के लिए कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी इंटू फाइव हंड्रेड, तो टेन थाउजेंड। तो इसका करेक्ट आंसर टेन थाउजेंड हो जाएगा। The main ingredient of good quality brick earth is, तो मेन इंग्रेडिएंट क्या है हमारे पास ब्रिक का, तो जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो सिलिका होता है। ठीक है, क्या क्यों होता है, सबसे पहले हमें यही रखा जाता है। ब्रिक की बात करें तो एक ट्री होती है सलीम, ठीक है, सलीम नाम की ब्रिक आती है, ईंट आती है, सोच लेना। एस मतलब क्या हो गया, सिलिका। ए मतलब क्या हो गया, एल्यूमिना। एल मतलब क्या हो गया, लाइम हो गया। आई मतलब क्या हो गया, आयरन हो गया। एम मतलब हो गया मैग्नीशिया हो गया। अब सबसे पहले पूछा जाता है मैग्नीशिया, इनमें से सबसे कम परसेंट इसका होता है, मैग्नीशिया का सबसे कम परसेंटेज होता है। ठीक है, और क्वेश्चन पूछा जाता है इसका सिलिका का कितना परसेंट होता है, पचास से साठ परसेंट तक लिया जाता है इसको। एल्यूमिनियम को कितना लिया जाता है, बीस से तीस परसेंट लिया जाता है। तो आगे दे बात करेंगे हम। ठीक है, तो सिलिका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कुछ टेबल भी लाया हूँ मैं। तो सिलिका देखिए पचास से साठ परसेंट होता है। एल्यूमिनियम की बात कर लें बीस से तीस परसेंट, लाइम की बात कर लें दस परसेंट, मैग्नीशियम की बात कर लें सबसे कम होता है एक परसेंट से कम होता है, और आयरन ऑक्साइड सात परसेंट रखा जाता है। वहीं सिलिका का क्या काम क्या होता है, ये क्या होता है, प्रिवेंट करता है हमारे पास क्रैकिंग, क्रैकिंग आने से रोकता है और श्रिंकेज आने से रोकता है, और ये क्या होता है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है। ओके, तो एल्यूमिनियम की बात करें कभी भी तो इम्पार्ट प्लास्टिसिटी देता है। क्या देता है, impart plasticity aluminium.
प्लास्टिसिटी क्या होता है, मतलब जो कोहेजन लाइज उसकी प्रॉपर्टी होती है, क्ले की प्रॉपर्टी होती है उसमें। लाइम क्या होता है, ये हमारे पास रोकता है श्रिंकेज और ड्राइंग से, ठीक है। अगर हम लाइम डाल देते हैं ब्रिक में तो ये क्या करता है, श्रिंकेज और ड्राइंग को रोकने का काम होता है। मैग्नीशिया का काम क्या होता है, इम्पार्ट येलो, येलो कलर का देना, आयरन ऑक्साइड का रेड कलर देना, और क्या होता है, इम्परमेबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी ये पूछा जाता है, ठीक है। एक एक चीज़ नोट करते रहना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Efflorescence is brick cause due to, efflorescence किसके कारण होता है हमारे पास, यानी कि सफ़ेद तो धब्बे दिखाई देते हैं दीवार में, एफ्लोरेंस, ठीक है। वो हमारे पास होता है जब हमारे पास क्या होता है, हम सीमेंट का पेस्ट बनाते हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे पानी डाल देते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ इसमें केमिकल रिएक्शन हो जाती है, जिससे हमारे पास दीवार में जब इसको हम लगाएंगे सीमेंट के पेस्ट को, यानी कंक्रीट को, ठीक है, तो यहाँ पे वाइट वाइट पैचेस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे क्या होता है, इसमें एफ्लुएंस में क्या होता है, जब हमारे पास ब्रिक में, हम तो कंक्रीट की बात करें कहीं पर भी हो सकते हैं, ब्रिक में क्या होता है हमारे पास सॉल्ट प्रेजेंट हो जाते हैं, ठीक है, present of soluble salt in parent clay, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सॉल्ट प्रेजेंट हो जाते हैं क्ले के पार्टिकल में। और ब्रिक हमारे पास किससे बनती है, क्ले से तो बनती है ना, और ब्रिक के लिए सबसे अच्छी सॉइल कौन सी होती है, ब्लैक कॉटन सॉइल सबसे अच्छी सॉइल मानी जाती है ब्रिक के लिए। The percentage of aluminium in a good brick earth lies between, aluminium का मैंने आपको अभी बताया था, तो टेबल देख सकते हैं, एल्यूमिनियम का कितना है, 20 से 30%। एल्यूमिनियम का इम्पार्ट प्लास्टिसिटी देता है। इसकी पूरी सीक्वेंस वाइज याद करना, 20 से 30% इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं फिर से ला गया, सिलिका का 50 से 60, एल्यूमिनियम का ती-, 20 से 30, लाइम का 5%, ठीक है, लाइम को 7% भी ले, 5%, ओके 10% भी लेते हैं। Magnesia 1 7, iron oxide, alkalis 10, carbon dioxide या सल्फर वेरी स्मॉल। तो क्वेश्चन बोलता है brick are burnt at temperature, brick को कितने टेम्परेचर में हम जलाते हैं, बर्न मतलब क्या होता है, जलाना, भट्टे में डालना। टेम्परेचर वो रखते हैं 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस में रखा जाता है। अब इसमें कुछ बात कर लेते हैं हम, इसको आप याद कर लेना, ये पूछा जाता है। और भी कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं तो हम उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये होता है डिहाइड्रेशन। देखिए कि यहाँ पे हमारे पास क्या कर रहे हैं, बर्न कर रहे हैं, इसका टेम्परेचर बता रहा हूँ आपको, ठीक है। डिहाइड्रेशन पूछा जाता है, डिहाइड्रेशन इसका टेम्परेचर कितना रखा जाता है, 400 से 650 डिग्री सेल्सियस रखा जाता है। एक होता है ऑक्सीडेशन, ठीक है, ये हमारे पास ड्राफ्ट में पूछे गए हैं। 650 से ये पंजाब में आई थिंक ड्राफ्ट में आया था। 900 डिग्री सेल्सियस हमारे पास रखा जाता है एक वेरी, चलिए इसको छोड़िए, ठीक है। तो आपको ये तीन याद रखने हैं, एक ब्रिक का रखना है आपको 900 से 1200 डिग्री सेल्सियस, एक डिहाइड्रेशन का रखना है 400 से 650, ऑक्सीडेशन का रखना है 650 से 900 डिग्री सेल्सियस, ये 650 यहाँ पे ले आइए, ओके, ऐसे भी याद कर सकते हैं। फर्स्ट क्लास ब्रिक क्या बोल रहा है, first class brick when immersed in cold water for 24 hours should not absorb water more than, first class brick के लिए बच्चे बच्चों को पता है 20% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे तो आपको कंफ्यूज करेगा, यहाँ पे मोर देन होगा, ठीक है, मोर देन, ओके। यहाँ पे ऑप्शन में लेस भी रखा जाता है, जो लेस नहीं होता है मोर देन होता है, ठीक है, याद रखना। फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए 20, सेकंड क्लास ब्रिक के लिए 22, थर्ड क्लास ब्रिक के लिए 25% लिया जाता है, ओके। तो first class brick should not be absorb of more than, वही 20% से ज़्यादा नहीं रखा जाता है। पानी हमारे पास 20% नहीं सोखना चाहिए, सेकंड के लिए 22 और 25 हमारे पास परसेंट थर्ड क्लास ब्रिक के लिए। और कितने घंटे के लिए, 24 आवर के लिए, ये भी पूछे जाते हैं, छोटे छोटे चीज़ें पूछी जाएंगी आपसे, ठीक है। आप पूरे डीप में मत पढ़िए, यूथ तो मत लगाइए ड्राफ्टमैन के लिए, ओके। पूरी यूथ लगाना बेवकूफ़ का काम है ड्राफ्टमैन के लिए, आप सिलेक्ट नहीं होगे, क्योंकि आप अपने रिवीजन करिए और मेरी ये वीडियो देखिए, सफिशिएंट है उसके लिए। और जिसने जिसने इतना कर लिया, रिवीजन करा, अपने नोट्स का रिवीजन करें, अगर नोट्स नहीं है तो मुझसे ले लीजिए, मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर भी दे देता हूँ मैं, वहाँ पे नोट्स फ्री में प्रोवाइड करा, nine one four nine three zero two nine two four, ठीक है। जो भी नोट्स होंगे मैं दे दूँगा, ठीक है। अब जो नहीं होंगे कैसे दूंगा, ओके। तो इसमें व्हाट्सएप में फ्री नोट्स में प्रोवाइड करा रहा हूँ, ले लेना, ठीक है। तो नोट्स ले, नोट्स अपना रिवीजन करिए और मेरी ये वीडियो देख लीजिए, सफिशिएंट है, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा ड्राफ्टमैन का paper, okay. From the following what is, what is the standard size of modular, standard size बोल दिया है तो स्टैंडर्ड साइज मॉडुलर बिल्डिंग, अब इससे ज़्यादा मत पढ़िए, स्टैंडर्ड साइज बोल दिया, यानी कि स्टैंडर्ड साइज को हम एक्चुअल साइज भी बोला जाता है, एक्चुअल साइज, ठीक है। जो स्टैंडर्ड साइज है, एक्चुअल साइज वो वास्तविक में है, मतलब है उसका साइज। तो क्या होता है, उन्नीस इंटू नौ इंटू नौ सेंटीमीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हमारे पास वहीं पूछ लेगा, ओके, अगर पूछ ले ये क्या होता है, बीस इंटू दस इंटू दस सेंटीमीटर, यह हमारे पास होता है नॉमिनल साइज, ठीक है। ये चीज़ें याद करनी है हमने, nominal size, okay. Standard size ये हो गया है। अब हमारे पास ये, ये कौन सी साइज होती है, तेईस इंटू ग्यारह इंटू सात सेंटीमीटर ट्रेडिशनल ब्रिक होती है। कैसी ट्रेडिशनल ब्रिक का साइज होता है। ओके, याद रखना आप लोग। The minimum average compressive strength of common bird brick clay of class 3.5 S I S 1077 19, तो कुछ नहीं है, कुछ नहीं बोल रहा है। 3.5 क्लास 3.5 जो होती है हमारे पास, उसको कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, यानी कि उसकी करेक्टरिस्टिक लेंथ और उसकी डायमेंशन पूछ दे रहा है। ओके, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में तो 3.5 को हम न्यूटन पर एम एम स्क्वायर लिखते हैं। ओके, तो करेक्ट आंसर ये तो सीधे पढ़ने वाले हैं। Good brick earth should contain aluminium, अभी बताया था ब्रिक के लिए 20 से 30%, बार बार मैं इसलिए ला रहा हूँ क्योंकि एग्जामों में आए होंगे। Okay, a portion of brick obtain by cutting brick length wise, तो लेंथ वाइज से अगर हम काट देते हैं, ये लेंथ, इसकी लेंथ हो गई, लंबाई हो गई, यहाँ से अगर हमने पीस से काट दिया तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है क्वीन क्लोजर। ओके, आंसर इसका क्वीन क्लोजर, लेंथ के अकॉर्डिंग काट दिया। अब अगर किंग क्लोजर क्या होता है, अगर आपने इसकी लेंथ ऑफ ब्रिक के अकॉर्डिंग इसको इतना काट दिया, यानी कि तीन बट्टा चार भाग इसको काट दिया, तो क्या होता है हमारे पास किंग क्लोजर होता है। ओके, और बैट क्या होता है, एक बैट आपने देखा होगा, बैट जो ईंट का टुकड़ा होता है उसी को बैट बोला जाता है। ओके, तो आप इसमें डायग्राम में देख सकते हैं, किंग क्लोजर का डायग्राम ये है, ये है, और किंग क्लोजर का डायग्राम ये है। ये देखिए यहाँ से इसको कट कर दिया है, ईंट को इतना टुकड़ा हमारे पास कट कर दिया, यानी कि ब्रिक होगी आपके पास, यहाँ से यहाँ तक काट दिया, इस टुकड़े को कट कर दिया, जितना भी हिस्सा बचा इसको किंग क्लोजर बोल दिया उसने। Okay, hollow brick are generally used with the purpose of hollow brick. Hollow brick क्या करती है, आपको बताया था हमने, बिल्डिंग के लिए क्या होती है, ये हीट इंसुलेशन, साउंड इंसुलेशन का काम करती है। ओके, और ये जो सन की रेस आती है डायरेक्ट, उसका भी हमारे पास इंसुलेशन का काम करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बनता है हीट इंसुलेशन का ही बनता है। Reduction the cost of construction नहीं, increase the bearing of area, ornamental look, हमारे पास प्रोवाइडिंग इंसुलेशन अगेंस्ट हीट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, a good brick should not absorb water weight by, तो 20% से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए गुड अच्छी ब्रिक में। For 1 cubic metre of brick masonry the number of modular, एक मीटर क्यूब में कितने ब्रिक रखे जा सकते हैं हमारे पास, 500 ब्रिक रखे जा सकते हैं, अभी बताया था। ठीक है, the most important purpose of frock भी तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ये हर ड्राफ्टमैन पेपर में आपको देखने को दिख जाएगा और हर जगह के एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। तो देख लेते हैं फ्रॉक का काम क्या होता है। जो हमारे पास बीच में हमारे पास फ्रॉक होता है, ईंट बना देता हूँ मैं, चलिए पहले आंसर ले लेते हैं। फ्रॉक का काम क्या होता है हमारे पास, provide insulation by making brick porous, नहीं, नन ऑफ दिस भी नहीं हो सकता फिर, ठीक है। Make key joint between mortar and brick, ये आंसर इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा बी। क्यों हुआ है, ठीक है, इसको हम देख लेते हैं। मान लीजिए आपने एक ब्रिक बना दी है, यहाँ पे आपके पास फ्रॉग हो गया, जो वहाँ पे नाम लिखा होता है ना ईंट का, फ्रॉग होता है। अब बोला है making brick of porous provide make key joint, key joint का काम करता है, एक ईंट को दूसरे ईंट में जॉइंट करने का काम करता है, ठीक है। यहाँ पे हम मसाला लगा देते हैं, ईंट ईंट को दूसरे ईंट में ईंट को जॉइंट करने का काम करता है फ्रॉग। अब ये क्वेश्चन कितने बार आ चुका है आप देख सकते हैं, एसएससी जेई में पूछा गया है, केपीएससी जेई में पूछा गया है, ड्राफ्टमैन में भी पूछा गया है। The in process of brick manufacturing the pug mill, आप यकीन ना हो ड्राफ्टमैन का पेपर मैंने सॉल्व करा था उसको देख लेना। Pug mill, pug mill in used with the following is, pug mill का काम क्या होता है, एक मिल होती है हमारे पास पग मिल, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है हमारे पास क्ले का ईंटों को डाला जाता है, वहाँ पे क्या होता है ब्लीडिंग, बर्निंग, टेम्परिंग। कभी भी क्ले की बात करेगा तो टेम्परिंग की जाती है। क्या होता है टेम्परिंग, ठीक है। एक रॉड होती है, रॉड से हमारे पास क्या होता है उसको कूटा जाता है, ठीक है, उसको कंप्रेस किया जाता है रॉड से। मान लीजिए मिट्टी है यानी कि क्ले की सॉइल है, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, एक पग, पग मिल तो अलग है, खैर मिल तो हमारे पास एक मैन होगा, वो हमारे पास क्या होगा, एक रॉड लेगा, ठीक है, रॉड से हमारे पास इसको कूटते रहेगा, तो टेम्परिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following brick is suitable for the high class brick is, अब हाई क्लास ब्रिक तो ये तो बहुत इजी हो गया, अभी मैंने बताया था आपके पास modular brick, standard brick, nominal brick, ठीक है, तो करेक्ट आंसर ये। अब जामा ब्रिक की बात कर ले, ये ओवर बर्नड होती है, मतलब बहुत ज़्यादा जला दी जाती है, ओवर बर्नड क्लिक, ओके। अब बुल नॉस ब्रिक कौन सी होती है, बुल नॉस ब्रिक आपके पास ब्रिक ऐसी होती है, ऐसे बना दो, एक साइड राउंड होती है, ठीक है, एक ही साइड इसमें राउंड होगा, one side, one side round shape में, ठीक है, राउंड शेप में होती है one side. In the composition of good brick the total content of silt and clay, silt and clay मतलब सिलिका, सिलिका मतलब 50 से 60 percent. Swelling of the brick is known as swelling, brick में स्वेलिंग आ जाती है तो किसके कारण होती है, वो ब्लोटिंग के कारण, मतलब बहने के कारण होती है, ठीक है। Compressive strength of second class brick, देखिए सब मैंने बता दिया। अब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पूछे सेकंड क्लास ब्रिक की, फर्स्ट क्लास ब्रिक की 105, सेकंड क्लास ब्रिक की 70 और थर्ड की होती है फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है। और मिनिमम हमारे पास कितनी होती है, थर्टी फाइव होती है मिनिमम, ठीक है। फर्स्ट की हमारे पास एक सौ पाँच, सेकंड की सत्तर, थर्ड की फाइव पॉइंट फाइव और मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ थर्टी फाइव पूछी जाती है, ठीक है, या फिर नॉर्मल बोल सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं compressive strength of first class brick की एक सौ पाँच, सेकंड क्लास ब्रिक की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हमारे पास पूछा रहा है सत्तर, थर्ड की हमारे पास पाँच और minimum crushing strength brick is three point five newton per M M square. Okay, इससे कम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हम अगर इससे कम हो गई तो हम कंस्ट्रक्शन में थ्री पॉइंट फाइव से भी कम हो गई तो हम कंस्ट्रक्शन में यूज नहीं करेंगे उसको। The function of iron oxide in brick of, देखिए ड्राफ्टर में पूछा गया है, यूके ट्रिपल एस सी एम पूछा गया है। तो आयरन ऑक्साइड का काम क्या होता है, कलर देना होता है, कलर कहीं है impart uniform prevent impart colour देना होता है, ठीक है। वो कौन सा कलर, रेड कलर देता है, रेड कलर। और इम्पार्ट प्लास्टिसिटी मैंने आपको बताया, एल्यूमिनियम का काम होता है, एल्यूमिना का काम होता है, शेप देना का काम क्या होता है, सिलिका का। देखिए एल्यूमिनियम का impart plasticity, shrinkage and warp, warp का काम, अगर ज़्यादा हो गया, अगर ज़्यादा मात्रा में हमने डाल दिया एल्यूमिनियम, श्रिंकेज एंड वॉर्प का काम करता है। लाइम का क्या होता है, lime help in fusing, reducing shrinkage और ड्राइंग, मतलब रिड्यूसिंग श्रिंकेज, श्रिंकेज को कम करने का, अगर ज़्यादा हो गया लाइम अनसाउंडनेस देता है। सिलिका का काम क्या होता है, हमारे पास शेप में शेप प्रोवाइड कराना उसको, ठीक है। और ब्रिटल होता है, कैसा होता है, ब्रिटल होता है। Magnesia reduce burning, yellow tilt और iron oxide red colour provide कराता है, ठीक है। The portion of brick cut across width, across width यानी कि अक्रॉस विड्थ उसकी ये हमारे पास ये लंबाई हो गई, ये चौड़ाई हो गई, तो अक्रॉस ब्रीथ, ब्रीथ के अक्रॉस अगर इसको काट दिया तो क्या हो जाएगा, बैट, अभी मैंने आपको बताया था, करेक्ट आंसर बैट हो जाएगा। Crushing strength of first class brick, first class brick के लिए भी बताया था टेन पॉइंट फाइव यानी कि एक सौ पाँच, ठीक है, न्यूटन पर केजी पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, न्यूटन पर स्क्वायर टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा। पग मिल का यूज कहाँ पे किया जाता है, पग मिल का यूज क्ले में करा जाता है, प्रिपरेशन ऑफ क्ले। ये हमारे पास कैसी होती है, टेम्परिंग रॉड से करते हैं, टेम्परिंग रॉड से की जाती है। The dolomite, dolomite कैसा है, एक मैंने कल भी बताया था, सेडिमेंट्री रॉक है, कैसी है, सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है। डोलोमाइट को, डोलोमाइट ब्रिक का हम कहाँ पे बेसिक रिफ्रैक्टरी ब्रिक में यूज़ किया जाता है, बेसिक रिफ्रैक्टरी ब्रिक में यूज़ किया जाता है। तो आप देख सकते हैं dolomite brick is डबल कार्बोनेट, डबल कार्बोनेट होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नेशिया होता है। इसका फॉर्मूला पूछा जाता है C M G C O three two whole twice, ठीक है। इसका टेम्परेचर कितना है, तेईस डिग्री, तेईस सौ डिग्री सेल्सियस और सोलह सौ पचास डिग्री सेल्सियस लिया जाता है। Refractory brick are generally use to resist. Refractory brick हमारे पास कहाँ पे ली जाती है? रिफ्रैक्टरी ब्रिक हमारे पास ली जाती है हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर में यूज़ किया जाता है रिफ्रैक्टरी ब्रिक को। ये कहाँ पे यूज़ किया जाती है? जहाँ पे ईंट, ईंट बनते हैं ना, ईंटों के भट, ईंटों के ईंट बनते हैं, वहाँ पे हमारे पास एक बड़ी सी भट्टी लगाई जाती है। आपने देखा होगा जब आप लोग गए होंगे प्लेन्स एरिया में, हाई टेम्परेचर की लगाई जाती है। कुछ इसके ये है refractory brick in this type of the two, ठीक है। आप इसको देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए लेना है तो। Which of the following brick are used for lining of furnace? Lining of furnace में कौन सी हम ब्रिक यूज की जाती है? Over under refractory brick, refractory brick lining of furnace, या फिर हम बोल सकते हैं रिफ्रैक्टरी ब्रिक में हम कौन सी ली जाती है और हाई टेम्परेचर इसका होता है। Okay, crushing strength for first class brick is एक सौ पाँच K G per centimetre square. Wire cut brick are made of, अगर वायर कट ब्रिक होगी, ठीक है, यदि wire cut brick in made तो प्लास्टिक क्ले मशीन इसका करेक्ट आंसर जाएगा। ओके, जब भी वायर कट होती है तो ब्रिक में देखिए प्लास्टिक तो होगी ना, प्लास्टिक ड्राई तो होती नहीं है, स्टील की मोल्ड ली जाती है, वुडन की मोल्ड ले ली जाती है, वहीं हमारे पास प्लास्टिक क्ले मशीन का यूज़ किया जाता है। The number of traditional brick, traditional brick का मैंने अभी बताया था आपको और क्वेश्चन भी आ गया। Traditional brick required for 10 meter cube of brick with stand thickness of cement mortar is 1 ratio 3 and 1 ratio 5, यानी कि नंबर ऑफ ट्रेडिशनल ब्रिक की रिक्वायरमेंट कितनी होगी हमें 10 मीटर क्यूब में, यानी कि 10 मीटर क्यूब में हमें ट्रेडिशनल ब्रिक कितने कितने लगाने पड़ेंगे, यानी कि कितने 1 2 3 4 10 मीटर क्यूब में हमें कितने लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो हम देख लेते हैं इसको सॉल्व करें। ट्रेडिशनल ब्रिक का हमें क्या है, ट्रेडिशनल ब्रिक का हमें साइज पता था, क्या था ट्रेडिशनल ब्रिक का साइज, ट्रेडिशनल ब्रिक का जो साइज था वो था तेईस into eleven point four into seven point six होता है एग्जैक्ट, ठीक है।
Twenty three, eleven point four, seven point six इसका होता है। अब हमें ये तो साइज हो गया, दस मीटर क्यूब में पूछा है तो सिंपल है, तो दस मीटर क्यूब में पूछा है तो टेन अपॉन ट्रेडिशनल साइज, ठीक है, ट्वेंटी थ्री इंटू, इसको मैं थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ, eleven point four into seven point six, जैसे ही आप करोगे इसको कैलकुलेट, ये हो जाएगा पाँच हज़ार अठारह हो जाएगा, समथिंग समथिंग इसके आसपास होगा, तो पाँच हज़ार पच्चीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, in clamp burning process at which angle, जो क्लैंप क्या होता है, एक भट्टा, burning process angle brick angle कितना लिया जाता है, सीधी सीधी बात बोल रहा है क्लैंप बर्निंग में, तो जो एंगल लिया जाता है twenty five percent, fifteen percent या थर्टी परसेंट या भी थर्टी परसेंट लिया जाता है, तो ये एंगल लिया जाता है फिफ्टीन परसेंट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I think fifteen he percent होता है, ठीक है, तो करेक्ट आंसर फिफ्टीन ही परसेंट होगा, ठीक है। A bond in which the brick of the, कौन सी बॉन्ड बनाई जाती है हमारे पास, बॉन्डिंग आपने पढ़ी होगी ब्रिक मैसनरी में, इंक्लिनेशन इंक्लाइंड करके, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, दीवार हो गई, यहाँ पे इंक्लाइंड ब्रिक ली जाती है, ठीक है, आपने देखा होगा। तो कौन सी बॉन्ड होती है, रैंकिन बॉन्ड होती है इस टाइप की। इंग्लिश बॉन्ड आपको पता होगा, अल्टरनेट स्ट्रक्चर अल्टरनेट कोर्स को हम इंग्लिश बॉन्ड बोला जाता है, यानी कि यहाँ पे structure structure header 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 header, फिर स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर, ये हो गया हमारे पास इंग्लिश बॉन्ड। तो आप इसको पढ़ सकते हैं। रैंकिन बॉन्ड कैसी होती है, इंक्लाइंड ली जाती, इंक्लाइंड होती है। इंग्लिश बॉन्ड क्या होता है, alternate course of header and structure are present. Dutch bond में आप क्या इंग्लिश बॉन्ड का हमारे पास एक मॉडिफाई रूप है, ठीक है। तो इसमें ये पूछा जाता है, हमारे पास इंपॉर्टेंट बन जाता है, three quarter bed every structure course से वहाँ पर लिया जाता है। What is the unit weight of broken brick? Broken brick का यूनिट वेट फोर्टीन पॉइंट, अब देखिए डायरेक्ट याद करना है, fourteen point two into ten के पावर थ्री न्यूटन पर मीटर क्यूब, डायरेक्ट याद करने वाले हैं कोडर प्रोविजनल। तो कुछ हमारे पास ब्रिक के रिलेटिव लाया हूँ। ब्रिक अगर कॉमन है तो सोलह सौ, अगर सीमेंट ऑर्डिनरी साधारण है इसकी डेंसिटी हमारे पास कितनी ली जाती है, ये हमारे पास क्या यूनिट वेट या भी डेंसिटी, ठीक है, चौदह सौ चालीस। सीमेंट है रैपिड हार्डिंग है बारह सौ पचास। Which class of brick has the following quality, quality बोल रहा है, ठीक है। Soft and have light colour crumble, ठीक है, ये भी ओवरवेंट, ये कुछ पूरा क्वेश्चन लग नहीं रहा है, ठीक है। A B A B C D, तो अब इसको छोड़ देते हैं। Excess of aluminium in brick earth make the excess of अगर एल्यूमिनियम बढ़ गया, एल्यूमिनियम एक्सिस हो गया, ज़्यादा हो गया, तो मैंने अभी आप बताया था आपके बाद क्या होता है, excess of alumina brick earth makes the brick is क्या बना देता है, ब्रिटल एंड वीक बना देता है, मैंने अभी आपको बताया था। ओके सॉरी, ये तो सिलिका का होता है ना, brittle and weak, brittle and weak किसका होता है, सिलिका का। और वही बात करें एल्यूमिनियम का लॉस ऑफ कोहेसिव हो जाता है हमारे पास, क्या होता है, एल्यूमिनियम का लॉस ऑफ कोहेसिव, ठीक है। तो इसकी टेबल भी आई थिंक हो सकती है, तो देख सकते हैं इसमें एल्यूमिनियम का impart plastic to crack shrinkage and warming, to crack, to crack and warm on drying, ठीक है। तो lime reduce the shrinkage और अनसाउंडनेस द सिलिका हमारे पास ब्रिटल देता है। Okay, yellow tilt. Which of the following is the harmful ingredient in silica, मतलब ब्रिक हार्मफुल सबसे ज़्यादा कौन सा होता है, मैंने आई थिंक बताया था आपके पास, iron bright is the harmful होता है। Loading rate of testing compressive strength brick में हमारे पास कितनी डायरेक्ट पूछा जाता है, चौदह न्यूटन पर एम स्क्वायर पर मिनट के हिसाब से लिया जाता है, मिनट याद रखना। Okay, density of brick in brick की डेंसिटी कितनी ली जाती है, जो ब्रिक की डेंसिटी हमारे पास ली जाती है वो वन पॉइंट एट से टू पॉइंट फाइव आई थिंक इसकी डेंसिटी ली जाती है, ठीक है। The defect which cause deformation of shape of brick by rain water, rain water of falling hot brick is, यानी कि ईंट में अगर हमारे पास बारिश का पानी पड़ जाता है, ठीक है, गर्म ईंट में हमारे पास बारिश का पानी पड़ जाता है तो वहाँ पे क्या बनता है, चप्स बन जाते हैं, यहाँ पे क्या बन जाता है, चप्स। Excess of silica in the clay of excess, अगर सिलिका एक्सिस कर गया तो अभी बताया था ब्रिटल एंड वीक बन जाता है। Okay, for which class of brick crushing strength seven newton per M square, अभी बताया था हमने आपको, सेकंड क्लास ब्रिक के लिए होता है, फर्स्ट क्लास के लिए टेन पॉइंट फाइव, सेकंड के लिए सेवन और three point five newton per M M square third के लिए। The recommended compressive strength of, of क्या लिख रखा है, ए ए होगी यहाँ पे, कौन सी ए ए होगी, ए, ठीक है, पूरा नहीं आ पाया, ए ए होगा यहाँ पे, ए ए ब्रिक, ठीक है, कौन सा ए।
तो ए ए ब्रिक के लिए कौन सी हम रिकमेंडेशन करते हैं, 14 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हम इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करें, इसका एक फॉर्मूला होता है, आप फॉर्मूला नोट कर लीजिए, मैक्सिमम लोड ऑफ फेलियर बट्टे लोडेड एरिया ऑफ ब्रिक, जो भी लोड लगा रहे हैं ब्रिक में, लोडेड एरिया ऑफ ब्रिक। हाँ पूछ लिया यहाँ पे ए ए ब्रिक के लिए, ठीक है, क्या बोला है, ये हमारे पास कुछ टाइल से आ सक, आ, आ चुके हैं आई थिंक, ठीक है, टाइल के क्वेश्चन आ चुके हैं। According the maximum water absorption percentage of class A type of Mangalore pattern, Mangalore pattern के हिसाब से क्लास ए टाइप का क्या है हमारे पास 18% होता है, ठीक है, 18% होता है। और वही बात कर लें हम, 20% किसका होता है, ए परसेंट का होता है। Fine earth earthenware which white thin and semi transparent, semi transparent अगर आपने टाइल पढ़ी होगी, टाइल भी आ रहा है हमारे पास, ड्राफ्ट में पढ़ना है आपको। ये होता है पोर्सलिन। पोर्सलिन क्या होता है हमारे पास, मिट्टी के, जो आपने देखी होगी मिट्टी की मूर्तियाँ देखी होंगी ना, मूर्तियाँ, उसे हम पोर्सलिन कहते हैं, मिट्टी से बनी आती है पोर्सलिन। टेराकोटा क्या होता है, ऑर्नामेंटल वर्क के लिए काम होता है, ऑर्नामेंटल वर्क के लिए काम करता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस आपको पता होगा, ठीक है। Burning of tile is done in burning of tile कहाँ पे हमारे पास rotary kiln, Silcoat kiln, Hofmann kiln या बुल्टन Silcoat. Burning of tile, tile का हम कहाँ पे सिलकोट क्लीम, ये तो हमारे पास ब्रिक के लिए होती है ना, ये, ये तो सब ब्रिक के लिए होती है। Silcoat kiln burning of tile के लिए इस्तेमाल की जाती है। Silcoat kiln, the tile are burned in a typical kiln known as the Silcoat kiln for accommodate. तो 3000 से 4000 टाइल तक इसमें हम सिलकोट क्लीम में भट्टे में ले सकते हैं, ठीक है, इसके अंदर डाल सकते हैं। ये कैसी शेप की होती है, सर्कुलर गोल शेप की होती है, सर्कुलर शेप की होती है। ये रिमूव ऑफ, इसका टेम्परेचर कितना रहता है, 800 डिग्री सेल्सियस लिया जाता है टाइल के लिए। Mangalore tile belong to the category of Mangalore type, कौन सी कैटेगरी में हम ले जाती है, वो ली जाती है बर्न क्ले टाइप, ठीक है, कौन सी बर्न क्ले टाइल्स में हम ले सकते हैं। Vitrified tiles and ceramic, ceramic tiles testing is done, ठीक है। तो इसका कोड पूछ रहा है, कोड आपको डायरेक्ट याद करना है इसमें, ओके। जो कोड है हमारे पास 2006 का कोड रहता है इसमें, 2006 में आया हमारे पास क्रीमिंग एंड विट्रीफाइड, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा।
तो कोड है हमारे पास वेट्रीफिट एंड क्रीमिक टाइल्स का कोड 15622 2006 और ब्रिक्स क्लासिफिकेशन स्पेसिफिकेशन का 1077 1992 plain and reinforcement concrete kit 456 1976 लिया जाता है। A hollow trapped burnt clay brick यानी कि burnt clay tile having conical shape are called, तो उसका बोला था गुना टाइल्स, डायरेक्ट पता होगा आपको, ठीक है। टाइल्स आपको अगर नहीं आ रहा है तो पढ़ना पड़ेगा। देखिए guys, water is the maximum water absorption capacity of A. A के लिए मैंने अभी बताया था आपको कितना परसेंट, एटीन परसेंट बताया था मैंगलोर के लिए, तो आप इसमें देख सकते हैं एटीन परसेंट था, तो लगभग लगभग नाइनटीन परसेंट मैंने उसको ले लिया है। मैक्सिमम वाटर ऑब्जर्प्शन ए के लिए नाइनटीन और क्लास ए के लिए twenty four. Minimum average breaking load one और zero point eight, minimum individual breaking load zero point eight nine यानी कि नाइन्टी वन के जी और सिक्सटी एट के जी हम ले सकते हैं। और इसकी कुछ नोट भी ले गया हूँ। डायमेंशन मैंगो मैंगलोर टाइप का पूछा जाता है, तीन सौ बीस इंटू दो सौ दस एम एम, दो सौ चाल, तीन सौ चालीस इंटू तीन सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह, तीन सौ पचास से दो सौ बीस एम एम इसके डायमेंशन होती है। टेराकोटा का कहाँ पे यूज़ किया जाता है? टेराकोटा का हम अभी बताया था आपको ऑर्नामेंटल वर्क के लिए यूज़ किया जाता है टेराकोटा। तो यहाँ पे क्वेश्चन खत्म होते हैं। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी तो। और मुझसे नोट्स चाहिए तो वहाँ पे व्हाट्सएप में जुड़ जाइए, ओके, मेरे को मैसेज कर देना। तो बाय द वे मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।